इस वीडियो में हम MS XR MCQs की सेकंड वीडियो के बारे में जारेंगे तो सबसे पहले यहां पे फर्स्ट कोश्चन है दि फिल्ड सीरीज डायलो बॉक्स इन एक्सर हैस डैस सेक्शन तो यहां पे चार ओप्शन दिए गया है आप्शन A 1, आप्शन B 2, आप्शन C 3, आप्शन D 4 तो इसका जो सही अंसर है वो है आप्शन D 4 इसका सही अंसर है इसके बाद अगला कोश्चन है बीच ओफ दी फॉल्बिंग इस एन एक्टिव सैल इन एक्सर तो यहां पे चार ओप्शन दिए गया है आप्शन A cell address, आप्शन B range, आप्शन C formula, आप्शन D crunch cell तो इसका जो सही अंसर है वो है आप्शन D crunch cell इसका सही अंसर है इसके बाद अगला कोश्चन है तो यहां पे चार ओप्शन दिए गया है आप्शन A chart, आप्शन B clip art, आप्शन C world art, आप्शन D all of these तो इसका जो सही अंसर है वो है आप्शन A, चार्ट इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है बिच फ़ंक्शन, डिस्प्ले, row data in columns और column data in rows तो यहां पे चार ओप्शन है आप्शन A, rows, आप्शन B, transpose, आप्शन C, hyperlink, आप्शन D, index तो इसका जो सही अंसर है वो है, आप्शन B, transpose इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है डैश operator combines multiple references into one reference तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए हैं आप्शन A, impression, आप्शन B, space, आप्शन C, कॉमा, आप्शन D, kolon तो इसका जो सही अंसर है वो है, option C, कॉमा इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, dash inserts in new worksheet तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए हैं option A, add plus shift plus f1, option B, add plus shift plus f2, option C, add plus shift plus f3, option D, add plus shift plus f4 तो इसका जो सही अंसर है हो है, option A, add plus shift plus f1 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, dash creates a chart of the data in the current range तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए हैं, option A, add plus f1, option B, control plus f1, option C, control plus add plus f1, option D, escape plus f1 तो इसका जो सही अंसर है वो है, option A, add plus f1 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, press dash to open the Excel formula window तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है, option A, shift plus f3, option B, shift plus f4, option C, shift plus f5, option D, shift plus f6 तो इसका जो सही अंसर है, option A, shift plus f3 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, dose based spreadsheet package is, यहां पे चार ओप्शन दिये गए है, option A, smart sheet, option B, excel, option C, spread pro, option D, lotus 123 तो इसका जो सही अंसर है, option D, lotus 123 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, when we create a chart on the separate sheet in the same workbook it is card A, तो यहां पे चार option दिये गए है, option A, chart sheet, option B, amended chart, option C, view sheet, option D, view chart तो इसका जो सही अंसर है, option A, chart sheet इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, dash sign is used to create an absolute cell reference तो यहां पे चार option दिये गए है, option A, dollar, option B, at the rate, option C, percentage, option D, minus तो इसका जो सही अंसर है, option A, dollar इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, hash value refer to, इसके बाद यहां पे चार option दिये गए है, option A, font value, option B, error in value, option C, subscribe, option D, addition of value, तो इसका जो सही अंसर है, option B, error in value, इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कोश्चन है, press to display the print dial box in MSXR, तो यहां पे चार option है, option A, add plus P, option B, control plus P, option C, escape plus P, option D, tap plus P, तो इसका जो सही अंसर है, option B, control plus P, इसका सही अंसर है, इसके बाद आगला कोश्चन है, to display the open dial box, to open or find a file, press, तो यहां पे चार option है, option A, add plus P, option B, control plus P, option C, escape plus P, option D, tap plus P, तो इसका जो सही अंसर है, वो है, option B, control plus P, इसका सही अंसर है, इसके बाद आगला कुछन है इने सप्रेज़ शीट प्रोग्राम दी डैश कंटेंस रिलेटेड वर्कशीट एंड डाकॉमेंट्स तो यहां पे चार ओप्शन है ओप्शन A, सैल ओप्शन B, फार्मूला ओप्शन C, कॉलम ओप्शन D, वर्कबुक तो इसका जो सही अंसर है वो है ओप्शन D, वर्कबुक इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है फार्म्स डैट आर यूज़ तो और्गनाईज बिजनेस डाटा इन्टू रोज और कॉलम्स अरकार्ड तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है ओप्शन A, Spreadsheets ओप्शन B, Business Form ओप्शन C, Registers ओप्शन D, Transaction Sheet तो इसका जो सही अंसर है वो है ओप्शन A, Spreadsheets इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है बिच ओफ दी फालविंग, Characteristics is used to compute dynamically the result from Excel data तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है ओप्शन A, Chart, Option B, Formula and Function ओप्शन C, Table, Option D, Diagram तो इसका जो सही अंसर है वो है ओप्शन B, Formula and Function इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है What are commonly be used to perform many different types of calculations तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Word Document, Option B, Slides, Option C, Spreadsheets, Option D, All of These तो इसका जो सही अंसर है ओप्शन C, Spreadsheets इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Which of the following terms is related with legends तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Operator Option B, Chart Option C, Word Art Option D, Clip Art तो इसका जो सही अंसर है वो है Option B, Chart इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Press Dash to undo the MS Excel तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Control Plus C Option B, Control Plus U Option C, Control Plus X Option D, Control Plus Z तो इसका जो सही अंसर है वो है Option D, Control Plus Z इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Dash moves the previous cell in worksheet और the previous option in dialog box तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Add Plus Tab Option B, Control Plus Tab Option C, Escape Plus Tab Option D, Shift Plus Tab तो इसका जो सही अंसर है वो है Option D, Shift Plus Tab इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है To select the entire column, press यहां पे चार ओप्शन है Option A, Tap Plus C, Option B Tap Plus C, Option C, Add Plus Space Option D, Control Plus Space तो इसका जो सही अंसर है वो है Option D, Control Plus Space इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है 2007 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है इसके बाद आगला कुछन है When you enter text in cell in Excel It also appear in the यहां पे चार ओप्शन है Option A, Status Bar Option B, Formula Bar Option C, Raw Heading Option D, Name Box तो इसका जो सही अंसर है वो है Option B, Formula Bar इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है तो यहां पे चार ओप्शन दिये गया Option A, Split View Option B, Page Break Preview Option C, Print Preview Option D, Normal View तो इसका जो सही अंसर है वो है Option B, Page Break Preview इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Cuts the Selected Cells तो यहां पे चार ओप्शन है Option A, Control Plus X Option B, Control Plus C Option C, Control Plus B Option D, Control Plus B तो इसका जो सही अंसर है वो है Option A, Control Plus X इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Press the dash key to move the insertation point to the first cell in the row in Excel तो यहां पे चार ओप्शन है Option A, Page Up Option B, Page Down Option C, Home Option D, Tab तो इसका जो सही अंसर है वो है Option C, Home इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Dash of the worksheet appear vertically and are identified by letters at the top of the worksheet window तो यहां पे चार ओप्शन दिएगे है Option A, Columns Option B, Cells Option C, Rows Option D, Addings तो इसका जो सही अंसर है वो है Option A, Columns इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Press Dash to select Rows and Columns in the worksheet यहां पे चार ओप्शन है Option A, Ctrl-A, Option B, Ctrl-B, Option C, Ctrl-C, Option D, Ctrl-D तो इसका जो सही अंसर है वो है Option A, Ctrl-A इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Repeats the last command और action तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Ctrl-C, Option B, Ctrl-R, Option C, Ctrl-U, Option D, Ctrl-Y तो इसका जो सही अंसर है वो है Option D, Ctrl-Y इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Dash are equations that perform calculations on the value in your worksheet तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, functions, Option B, References, Option C, Formulas, Option D, Constants तो इसका जो सही अंसर है वो है Option C, Formulas इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Press dash to bring up search box तो यहां पे चार ओप्शन दिये गए है Option A, Shift-F3, Option B, Shift-F4, Option C, Shift-F5, Option D, Shift-F6 तो इसका जो सही अंसर है वो है Option C, Shift-F5 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है In dash tab you will find auto sum buttons तो यहां पे चार ओप्शन है Option A, Formating tab, Option B, Formula tab, Option C, Standard tab, Option D, Clip-out tab तो इसका जो सही अंसर है वो है Option B, Formulas tab इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है Press dash to create a chart तो यहां पे चार ओप्शन है Option A, F1, Option B, F5, Option C, F11, Option D, F12 तो इसका जो सही अंसर है वो है Option C, F11 इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है While selecting multiple birth sheets in Excel the following key must also be used when clicking this sheet tab तो यहां पे चार ओप्शन दिये गया है Option A, Alt, Option B, Control, Option C, Shift, Option D, Insert तो इसका जो सही अंसर है वो है Option B, Control इसका सही अंसर है इसके बाद आगला कुछन है This dialog box specifies or modifies the worksheet cells range containing data to be charted यहां पे चार ओप्शन दिये गया है Option A, Chart Allocation Option B, Chart Style Option C, Chart Options Option D, Chart Source Data तो इसका जो सही अंसर है वो है Option D, Chart Source Data इसका सही अंसर है तो इस वीडियो में हमने MS Excel, MCQs की सेकंड वीडियो के बारे में जाना अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल धन्यवाद